पिछले video में हमने नकारात्मक स्वतंत्रता और सकारात्मक स्वतंत्रता की बात की थी। किसी भी समाज में स्वतंत्रता की ये दोनों अवधारणाएँ महत्वपूर्ण हैं, ये दोनों कॉन्सेप्ट्स बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक स्वतंत्र समाज उसे कहा जाएगा जो लोगों को कम से कम रुकावट और कम से कम बंधनों में बांधते हुए उन्हें उनके पोटेंशियल को अचीव कर पाने का माहौल देता है। इंसान बुद्धिमान प्राणी है, इतना बुद्धिमान कि हर समय उसका मन इधर उधर चलता रहता है। मनुष्य हर चीज को अपने नजरिए से देखने की काबिलियत रखता है। ऐसे में जब उसे अपने विवेक और अपने निर्णय की समझ का प्रयोग नहीं करने दिया जाता तो उसका दम घुटने लगता है और वास्तव में यही तो गुलामी है। हमने इसकी भी बात की थी कि समाज में नियम कानून भी जरूरी हैं, क्योंकि किसी को भी कुछ भी करने की पूरी स्वतंत्रता समाज को अराजकता की ओर ले जा सकती है। जिसका जो मन आए और अगर वो वो करने लगे तब तो कोहराम मच जाएगा। इसीलिए अब सवाल उठता है कि कौन-कौन से नियम होने चाहिए और कौन से नहीं। ऐसे कौन से नियम हैं जिनका हमें पालन करते रहना चाहिए और ऐसे कौन से नियम हैं जिन्हें हम पर थोपे जाने की कोई जरूरत नहीं। इस सवाल का जवाब तब तक नहीं दिया जा सकता जब तक हम लोगों और समाज के बीच के संबंध और उसके महत्व को ठीक से ना समझ लें। केवल इतना ही नहीं, बल्कि हमें उस समाज के विधान, जनसांख्यिकी प्रारूप, मतलब किस उम्र किस लिंग के कितने लोग मौजूद हैं, धर्म जाति के आधार पर कितने समुदाय कहाँ कहाँ रहते हैं, समाज में लिंग भेद पर आम राय क्या है और किस तरह का प्रचलन है, आदि अनेक पहलुओं को समझना पड़ेगा। हमें समझना पड़ेगा कि इनमें से समाज के कौन-कौन से लक्षण किसी व्यक्ति विशेष को स्वयं का विकास करने में मदद करते हैं और समाज की कौन-कौन सी विशेषताएँ लोगों को सामाजिक बेड़ियों में बांधकर कैद सा कर देती हैं। और जब हमने एक बार उन विशेषताओं की पहचान कर ली जो किसी समाज के लिए आवश्यक हैं और उन बाधाओं की भी जिन्हें समाज से दूर किए जाने की आवश्यकता है, इसके बाद ही बताया जा सकता है कि कौन-कौन सी पाबंदियाँ होनी चाहिए और कौन सी नहीं। उदाहरण के तौर पर ज़्यादा पैसा कमाने वाले लोगों को आयकर के रूप में अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा देना पड़ता है। वहीं दूसरी ओर गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों को कई तरह की आर्थिक मदद की जाती है। कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि राज्य के इस तरह के हस्तक्षेप लोगों की स्वतंत्रता बढ़ाने का काम करते हैं या फिर उन्हें कम करने का। जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आमदनी बढ़ती है वैसे वैसे उसे अतिरिक्त आमदनी पर और ज़्यादा टैक्स देना होता है। वित्तीय वर्ष 2019-20 तक हमारे देश में ढाई लाख से कम वार्षिक आय पर कोई भी इनकम टैक्स नहीं देना होता था, लेकिन 10 लाख से ऊपर की आमदनी पर जो भी अतिरिक्त इनकम होती थी उसका सीधा 30% इनकम टैक्स लगा करता था। अभी भी हमारे देश में इसी तरह का प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम लागू है, जिसका फायदा यह है कि कम आमदनी होने पर तो कोई अतिरिक्त बोझ बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, लेकिन जब जरूरत से काफी ज्यादा आमदनी हो रही हो तो अतिरिक्त आय का एक ठीक-ठाक हिस्सा टैक्स में देने के बाद भी अपनी जरूरतों और इच्छाओं को पूरा करने के लिए टैक्स पेयर की आर्थिक स्वतंत्रता में कोई बहुत कमी नहीं आती, क्योंकि आमतौर पर लोगों के पैसे खर्च करने के विकल्प बहुत तेजी से नहीं बदलते हैं, लेकिन वहीं अगर कोई एक ऐसा इंसान है जो अपनी बेसिक जरूरतों को पूरा करने के लिए भी पैसे ठीक से नहीं जुगाड़ पाता और राज्य टैक्स में इकट्ठे किए गए पैसों से उसकी मदद करता है, तो निश्चित रूप से उस व्यक्ति की आर्थिक स्वतंत्रता में बहुत बड़ा सकारात्मक परिवर्तन आता है। और इस प्रकार पूरे समाज में जो स्वतंत्रता है वो आमतौर पर बढ़ती हुई दिखाई देती है और इसीलिए प्रोग्रेसिव टैक्स सिस्टम की वजह से पूरे समाज की स्वतंत्रता एक तरह से बढ़ रही होती है। लोगों को उनकी रचनात्मकता बढ़ा पाने और खुद को बेहतर तरह से अभिव्यक्त कर पाने की योग्य बनाना स्वतंत्रता का दूसरा पहलू है। इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति विशेष, किसी समूह, समुदायों और यहाँ तक कि पूरे समाज के लिए नए-नए अवसर और नए विकल्प तैयार करते रहना ये राज्य का काम है। संक्षेप में, एक स्वतंत्र समाज लोगों को खुद का विकास करने और अपने अपने हितों को आगे बढ़ाने का अवसर प्रदान करता है। लोगों की रुचि कला, विज्ञान, संगीत, खेल, अनुसंधान या फिर किसी भी दूसरे फील्ड में हो सकती है। कम से कम बाधाओं के साथ लोगों को इन सभी क्षेत्रों में सीखने, आगे बढ़ने की आज़ादी होनी चाहिए और ये सुनिश्चित करना राज्य का काम है, क्योंकि तभी तो लोगों की स्वतंत्रता बढ़ पाएगी। हमारे जीवन को और मीनिंगफुल बनाने के उद्देश्य को पूरा करने के लिए सभी को हजारों तरह के विकल्प मुहैया कराना राज्य का काम है और साथ ही इन विकल्पों का निरंतर विस्तार करते रहना भी। तमिलनाडु में एक मछुआरे के परिवार में जन्मे बच्चे ने अपने बेहतर निर्णय और मेहनत के दम पर पहले एक महान वैज्ञानिक और उसके बाद भारतीय गणराज्य के सर्वोच्च पद तक का सफर तय कर दिखाया। क्या आप बता सकते हैं कि हम किसकी बात कर रहे हैं? पहले जब लोकतंत्र नहीं था तो क्या किसी मछुआरे के परिवार में जन्म लेने वाला बच्चा बिना किसी हिंसा और लड़ाई के राजा बनने का सपना भी देख सकता था? इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि हमारे समाज ने स्वतंत्रता की बढ़ोतरी में बहुत लंबी यात्रा तय कर ली है, लेकिन आज भी भारत के बहुत सारे गरीब परिवारों में सैकड़ों डॉक्टर कलाम खोए पड़े हुए हैं। उनकी प्रतिभा को बस थोड़े संसाधनों की आवश्यकता है, उनको सकारात्मक स्वतंत्रता की जरूरत है। और यहाँ पर इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि डॉक्टर कलाम जैसे लोगों की वजह से पूरे समाज को, पूरे देश को बहुत फायदा होता है। इसीलिए सभी की सकारात्मक स्वतंत्रता बढ़ाते जाने में पूरे समाज का ही फायदा है।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।